हेलो गाइज वेलकम बेक टो माई चैनल में आपका दोस्त लक्षे है और आज की वीडियो कुछ खास होने वाली है और स्पेशल होने वाली है क्योंकि मैं जा रहा हूं कार्तिक स्वामी टेंपल के लिए कार्तिक स्वामी टेंपल जो की उत्रा खंड के रूदर प्रियाग डि का तो मैं आपको कुछ बताता हूं कार्तिक स्वामी जी के बारे में रुदर प्रियाग से कार्तिक स्वामी जी को पहुंचने में हमें गाडी में 30 किलमेटर का रास्ता है उसके बाद चार किलोमेटर का पैदल ट्रैक होगा जिससे हम उपर मंदीर में पहुंचेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा आगे की कैसा रहेगा पूरा ट्रैक और कैसा रास्ता है तब तक के लिए आप ये ब्यूटी और सिनरी को देखते रहो मजेल हो इसके आप और अभी हम पहुंचे हैं चोपता बजार में चोपता बजार जो आपको दिख रहा होगा नीचे ये कार्तिक स्वामी के रास्ते में आने वाला सबसे महत्पुन सतान है यहीं पर ही लोग रुपते हैं अगर रात में जिसने ठहरना होगा यहां का नाम चोपता है बहुत ही खुबसूर जगा है पूरे हरे वरे पहाडों के बीच में चोटा सा शहर बसाए गया है आप देख सकते हैं बहुत मजा रहा है आप बने रहा है करते हैं जगा है दोस्तों अभी हमारा पैदल रास्ता शुरू हो गया है तो हम निचे से उपर पैदल आ गये हैं रोड के पास से तो आप देख सकते हैं बिल्कूल खुबसूरत पहाड के बीच में से हम गुजर रहे हैं उपर को और बहुत ही खुबसूरत रास्ता है बहुत मज़ाता है चलि मंदीर से सो मेटर नीचे हैं उपर आप देख सकते हैं मंदीर है बहुत ही खुबसूरत मंदीर और हमारे दोस्तों का भी पैदल चलके बुरा हाल हो गया है सुजीत को आपने देखा हुआ देखिये मंदीर बिल्कूल चोटी पे स्थित्य है मंदीर हमारा कार्तिक स्वामी और बहुत ही खुब सुरत मंदीर नीची आप बुट खुबसुरत मुषिए का और बहुत ही खुबसूरत मुख्याद मुख्याद है तो दोस्तों अभी हमने मंदीर के दर्शन कर लिये और बहुत मज़ा है आप यहां पर आके बहुत ही खुबसूरत मंदीर है पुरा पहाड की चोटी पर मंदी स्थित है जैसा कि आपको पता होगा कि भगवान श्री कार्तिक स्वामी जी भोलनार जी के बड़े बड़े स्पूत्र थे और इनका जो उत्तर भारत में इनके मंदीर बहुत ही कम होते हैं उनमें से एक मंदीर यह है और यह बहुत ही खुब सुरत मंदीर है भगवान जी का दोस्तों अभी हम उपर से ट्रैक करके बापीस रोड पे आगे थे और गाड़ी में बैठ के हैं बापीस जा रहे हैं अपने रूम की तरक को आप देख सकते हैं आते वकट भी कितना खुबसुरत है अभी शाम का टाइम है लेकिन बहुत मजा आ रहा है फाइनली फूरे दिन का ट्रैक करने के बाद अभी रूम पे आगे हैं बहुत थकान लगी हुए क्योंकि तीन किलो में का ट्रैक चलना बहुत बड़ा टास्क होता है और अभी के लिए इस वीडियो को मैं एंड कर रहा हूं प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें ताकि मेरे चैनल को बहुत सारे लोग देख सकें अभी के लिए बाय बाय सी यू टेक केर मिलते हैं किसी और ब्लॉक में